Hey guys, welcome back to my another video. So इस फेस्टिवल सीजन अगर आप प्लान कर रहे हैं Yamaha FZS Fi version 4 को लेने का, सो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है because Yamaha FZS में न्यू अपडेट्स आए हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे कलर ऑप्शन की। सो अब आपको न्यू कलर मिल जाता है Dark Matte Blue, जो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट हो जाता है बिकॉज अभी तक Yamaha FZS में आपको ग्लोसी कलर मिलते थे, बट अब पहली बार matte finish आया है। उसी के साथ साथ दूसरा कलर आया है Matte Black. तो आप Matte Black को आप ऑल ब्लैक भी कह सकते हैं। काफ़ी अच्छी लग रही है बाइक, कंप्लीट ब्लैक लुक के साथ आ रही है और काफ़ी premium हो जाती है। दोस्तों ये कलर आपको सिर्फ और सिर्फ Bluetooth वर्जन में मिलेगा, DLX वर्जन में नहीं मिलेगा। वहाँ पर आपको ग्लोसी कलर ही मिलता है। सो फ्रेंड्स, डिटेल में बात करेंगे इस बाइक के बारे में कि यहाँ पर आपको क्या प्राइस पॉइंट देना होगा, क्या फीचर्स मिल जाते हैं, परफॉर्मेंस डिलीवरी क्या है। सो, इस फेस्टिवल सीजन अगर आप प्लान कर रहे हैं Yamaha FZS को लेने का, सो वीडियो को एंड तक जरूर देखें और ध्यान से सुनें। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करेंगे प्राइसिंग की। सो अब यहाँ पर Yamaha FZS Fi version 4 Bluetooth edition का एक्स शोरूम प्राइस है एक लाख अट्ठाईस हज़ार नौ सौ। ये इसका एक्स शोरूम प्राइस है। आपके स्टेट में क्या प्राइस है comment करके ज़रूर बताएं। अब बात करते हैं कंप्लीट बाइक की। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 150 सीसी सेगमेंट में इकलौती बाइक है बजट के अंदर जहां पर आपको TCS मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, फुल्ली digital speedometer मिल जाता है, LED हेडलाइट मिल जाती है, LED टेल लाइट मिल जाती है, सिंगल सीट मिल जाती है जो काफ़ी कंफर्टेबल होती है as split seat, 5 speed का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है, dual disc with single channel ABS मिल जाता है। दोस्तों इस बाइक में मुझे सिर्फ एक कमी लगती है कि यहाँ पर आपको 2 वॉल्स मिलते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर 4 वॉल्स होते ना, तो मैं बता रहा हूँ ये इंडिया की सबसे बेस्ट 150 सीसी बाइक होने वाली थी, बिकॉज यहाँ पर आपको यामाहा की टेक्नोलॉजी मिल जाती है, माइलेज काफ़ी अच्छा मिल जाता है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा मिल जाता है, डिज़ाइन तो हम सभी जानते हैं काफ़ी premium, काफ़ी स्टाइलिश बाइक है जब से आई है, जब से इसने इंडिया में अपना एक ऑडियंस क्रिएट किया हुआ है। सो यहाँ पर अगर इसमें 4 वॉल्स का इंजन आ जाता है ना तो काफ़ी अच्छा होता, बट अभी भी आपको 2 वॉल्स मिलते हैं जो कि एक ड्रॉबैक है, बिकॉज इसी के competitor T V S Apache R T R one sixty four V में 4 वॉल मिलते हैं, एक्सट्रीम वन सिक्सटी आर में भी आपको 4 वॉल मिलते हैं। सो यहाँ पर 2 वॉल की जगह 4 वॉल होते तो मज़ा आ जाता। कंपेयर करें DLX और Bluetooth एडिशन में, सो यहाँ पर आपको 1500 के अराउंड डिफरेंस मिलेगा प्राइस वाइज। DLX थोड़ा सा महंगा है बिकॉज वहाँ पर आपको कलर स्कीम थोड़ी डिफरेंट मिल जाती है, गोल्डन कलर के अलॉय व्हील मिल जाते हैं और जो कलर स्कीम है ना वो आपको उसी में मिलती है। बाकी ओवरऑल बाइक सेम मिलती है, सेम फीचर्स मिल जाते हैं, सेम परफॉर्मेंस मिल जाती है। सो ये था एक छोटा सा update Yamaha FZS Fi version 4 का।
सो, अगर आप प्लान कर रहे हैं सो इन दोनों बाइक की अवेलेबिलिटी चेक करके ही बाइक को लें। आप डी एल एक्स वेरिएंट भी ले सकते हैं, बट ये दोनों कलर ध्यान में रख के बाइक का डिसीजन लें, बिकॉज यहाँ पर आपको काफ़ी premium कलर मिल जाता है matte finish में, काफ़ी अच्छी लगती है bike because matte finish same दिखता है काफ़ी लंबे टाइम तक। ग्लोसी फिनिश धीरे धीरे डाउन होता चला जाता है, जबकि matte finish का जो कलर ना वो हमेशा एक जैसा दिखता है। वीडियो को एंड करता हूँ, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.